हमेशा से मैं आप सबको ये बताती आ रही हूँ कि ये पैक लगाइए और आपके बाल काले हो जाएंगे, बट इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि ये पैक लगाने से आपके बाल बिल्कुल भी काले नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, बिफोर एंड आफ्टर रिजल्ट दिखाऊंगी, क्या ये पैक है, किस तरीके से बना। बहुत कम इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके मैंने इसे बनाया है सो that कि ईजीली अवेलेबल हो आप सबको। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने लिया है पैन, पैन में डाला है पानी। पानी डालने के बाद सबसे पहले मैंने डाला है Fenugreek Seeds, मेथी दाने डाले हैं जो कि रिच सोर्स होते हैं आयरन एंड प्रोटीन के, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं इसमें हेयर ग्रोथ के, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी फंगल इफेक्ट होने की वजह से Fenugreek Seeds बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं आपके हेयर के लिए। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किए हैं hibiscus flowers, dried hibiscus flowers मैंने ऐड किए हैं। हिबिस्कस फ्लावर्स अभी सीज़न है, आपको बहुत अच्छे मिल जाएंगे, इसको ज़रूर यूज़ किया करें। सो, ये आपको हेल्प करता है हेयर लॉस को रोकने में, हेल्दी हेयर देता है, प्री मैच्योर ग्रेइंग को कम करता है, आपके थिन बालों को थिक करता है, वॉल्यूम को ऐड करता है, डैंड्रफ को ट्रीट करता है, आपके फ्रिजी ड्राइनेस और ब्रेकेज अगर हो गई है हेयर में तब भी बहुत हेल्पफुल होता है, स्प्लिट एंड्स को कम करता है। सो, ये बहुत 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 अच्छा इंग्रेडिएंट है। जितने इंग्रेडिएंट्स मैं डाल रही हूँ सारे इजीली अवेलेबल होंगे, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। घर में पेड़ पौधा नहीं लगा है तो किसी पड़ोसी के यहाँ जाके रिक्वेस्ट करके आप ले सकते हैं, क्योंकि ये हर दूसरे घर में आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है करी लीव्स। करी लीव्स में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन सी होता है, आयरन होता है, जो कि आपके हेयर रूट्स को स्ट्रेंथन करके हेयर लॉस को प्रिवेंट करता है। करी लीव्स बहुत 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 ज़्यादा अच्छे हैं आपकी प्रीमेच्योर ग्रेइंग के लिए, हेयर लॉस को कम करने के लिए और हेयर की डैमेज को ठीक करने के लिए। अगर आपके हेयर डैमेज हो गए तब भी ये बहुत अच्छा होता है। उसके बाद मैंने यूज़ किया है बीट रूट। सो बीट रूट आप कहेंगे कि अभी अवेलेबल नहीं है, तो फ्रेंड्स मैंने सारे सॉल्यूशंस आपको अपने चैनल पे दे रखे हैं। बीट रूट का पाउडर आप बना के रख सकते हैं, अभी सीज़न आने वाला है तो beet root powder space Bindu natural world करके जब आप सर्च करेंगे तो आपको मेरे बीट रूट पाउडर की रेसिपी मिल जाएगी और आप उसको ज़रूर बनाएं, स्टोर करें और अपने बालों के लिए यूज़ करें, क्योंकि बीट रूट में विटामिन ए, सी, ई और इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो कि आपके हेयर को हाइड्रेटेड रखते हैं, जिससे कि आपके बाल ड्राई नहीं होते हैं। और अगर ड्राई नहीं होंगे आपके बाल तो आपके बालों में मॉइस्चर बना रहेगा और आपके बाल सिल्की रहेंगे, तो आपके बाल टूटेंगे नहीं बीच बीच में से, जिसको हम कहते हैं ब्रेकेज। सो उसको काफ़ी अच्छे से ये अवॉइड करता है, क्योंकि आपके बालों को डीपली पेनिट्रेट लाइक एक मॉइस्चर मिलना ज़रूरी है, जिससे कि आपकी हेयर की स्ट्रैंड हेल्दी रहे। उसके बाद मैंने यूज़ किया है आंवला। ना आप कहेंगे आंवला मिलता नहीं है, अभी अभी स्टार्ट हो जाएगा, कहीं कहीं पे अभी मिल रहा है। सो मेरे पास अवेलेबल था, मैंने यूज़ किया, बट मैंने एक एक वीडियो अपने चैनल पे डाला हुआ है जिसमें मैंने आंवले को किस तरह से स्टोर करके रखना है सो that कि आप बारह महीने आंवला यूज़ कर पाएँ, आंवला पाउडर घर पे किस तरह से बनाना है, सारी चीज़ें मैंने शेयर की हुई हैं। फ्रेंड्स थोड़ी सी मेहनत आपको करनी होगी, मैं हर तरीके से आपकी हेल्प करने की कोशिश करती हूँ।
सो दैट कि आप इन चीज़ों को अपने घर पे रखें और यूज़ करें। किसी ना किसी तरीके से आपको ये काफ़ी अच्छा हेल्प करता है। इंस्टेंट ना सही, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं ये सारी चीज़ें हमारी स्किन, हेयर और हेल्थ के लिए। चलिए, आंवला जो मैंने लिया है एक ही लिया है और उस, ये आपके स्कैल्प को कंडीशन करता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है, आपके ड्राई फ्रिजी हेयर को भी ठीक करता है, बूस्ट करता है आपके वॉल्यूम को, ग्रे हेयर को कम करता है। हिना के साथ जब इसको मिक्स किया जाता है कि हिना की टोन को ये थोड़ा सा इम्प्रूव कर देता है। आंवला अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको जुएँ कभी नहीं होती हैं। उसके बाद मैंने यूज़ किया है Rosemary Leaves. ना ये Rosemary Leaves जो हैं ये वैसे तो बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, बट अगर अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा। और अगर आप ले सकते हैं तो इसको ऑर्डर करके या फिर अपने नियर बाय स्टोर से इसको परचेज़ कर लीजिएगा, या आप खाने में भी यूज़ कर सकते हैं। सो, आप इसको यूज़ करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, otherwise it's your wish. Anti inflammatory properties होती हैं इसमें, नर्व ग्रोथ करते हैं और ये सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है। उसके बाद मैंने यूज़ किया है टी, नॉर्मल घर में जो हम चाय पीते हैं वही मैंने यूज़ की है। ये ऑप्शनल है, ये भी आप लाइक स्किप कर सकते हैं if you want, otherwise I you can use it. Shiny hair देता है, स्ट्रॉन्ग हेयर देता है, ईची स्कैल्प को कम करता है। नेचुरल वे है ये आपके हेयर के कलर को थोड़ा सा टिंट देने में, बहुत ज़्यादा नहीं बट येस। टी इन्फ्यूज जो हेयर प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि शैम्पू, कंडीशनर और हेयर मास्क, ये सब थोड़ा सा लाइक हेल्दी वे में माना जाता है, तो इसके लिए आप टी को भी यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से बॉईल करना है। दो गिलास पानी मैंने डाला था, उसको आपने तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये हाफ नहीं रह जाता है। उसके बाद आप इसको ढकेंगे। ढकने का मतलब है कि इसमें जो स्टीम बनेगी वो उड़ के नहीं जाए और वो आपके, आपके उस कंटेनर के अंदर वापस से गिरती रहे, क्योंकि उसका जो सतह अगर उड़ गया तो वो आपके न्यूट्रिशन निकल जाएंगे। इसलिए अगर आप चाहें तो इसको जब बॉईल करते हैं बिल्कुल स्लो फ्लेम पे करके हल्का सा ढक्कन दीजिए, मतलब हल्का सा खुला रहे, ढक्कन दे के करिए, तो ताकि उसकी स्टीम उसके अंदर जाती रहे और आपके न्यूट्रिशन बाहर नहीं वेस्ट हो। उसके बाद हमने इसको ठंडा होने के बाद छान लेना है। अब ये हमारा कॉन्कोशन एक गिलास के जितना बच गया है, इसको मैं दो तरीके से यूज़ करूँगी और दोनों तरीके से आपको बताऊँगी कि किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो, सबसे पहले मैंने लिया है एक बाउल, कांच का बाउल मैंने लिया है, उसके अंदर मैंने डाली है मेहंदी। नाउ हाथ पे लगाने वाली कोई भी प्योर मेहंदी ले सकते हैं आप। मैंने यहाँ पे मेहंदी ली है जिसमें कोई भी हर्ब एडेड नहीं है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है आंवला पाउडर। आंवला पाउडर किसी भी तरीके से यूज़ करो आपको अच्छा बेनिफिट ही देता है। उसके बाद मैंने डाला है मेथी सीड्स का पाउडर। मेथी सीड्स, आंवला, सबका बेनिफिट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। उसके बाद मैंने हिबिस्कस फ्लावर्स का पाउडर डाला है। नाउ ये तीनों चीज़ें ऑप्शनल होती हैं, लाइक मैं इस तरीके से बताती हूँ, जिसके पास जो चीज़ अवेलेबल है आप उसको यूज़ करें। ऐसा ना हो कि इनमें से एक इंग्रेडिएंट नहीं है और आप छोड़ दें, आप सोचें कि ये इंग्रेडिएंट तो है नहीं, चल छोड़ो फिर कभी ट्राई करेंगे, तो ऐसा नहीं करिएगा। जो अवेलेबल है ट्राई ज़रूर करें, कुछ करेंगे तो कुछ मिलेगा। सो, इसको आप ऐड करिए। उसके बाद आपने डालना है इसमें दही दही डाला है मैंने और इसमें डाला है coconut oil. So virgin coconut oil मैंने डाला है, तीन से चार चम्मच के जितना डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसको कॉन्कोशन को यूज़ करके इसका पेस्ट बना दिया है और फिर इसको मैंने पूरी रात के लिए ढक के रख दिया है। ढक के रखने के बाद लाइक इसको आपने कवर करके रखना है सो that कि इसका वो न्यूट्रिशन जो है निकले नहीं। आप देख सकते हो इसका रेड कलर, ऑरेंज कलर कितना अच्छा सा आ रहा है। उसके बाद आपने इसको अप्लाई करना है अपने हेयर के ऊपर। सो यहाँ पे मैं ग्रे हेयर पे अप्लाई कर रही हूँ सो that कि मैं ये भी फाइंड आउट कर सकूँ कि ये हमारे बालों को कलर देगा कि नहीं देगा। सो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी हो गई है। मेरे ग्रे हेयर हैं और मैंने इसे रूट से लेके पूरे टिप तक लगाया है और उसके बाद मैंने इसको दो घंटे के लिए रखा है। आप एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं और मैक्सिमम तीन घंटे के लिए भी रख सकते हैं। उसके बाद आपने हेड को वॉश करना है। सो वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिएगा। हेड को वॉश करने के लिए जो हमने कॉन्कोशन बचाया था, जो बच गया था, आप उसमें अपना शैम्पू ऐड कर सकते हैं। माइल्ड शैम्पू कोई भी जो यूज़ करते हैं आप, वो ऐड करिए और फिर उस शैम्पू से अपने हेड को वॉश करिए। सो इस तरीके से आपने इस मास्क को वॉश करना है और ये आपको क्या बेनिफिट देता है, ये आपके बालों को काला नहीं करेगा क्योंकि इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं सारे आपके बालों की ग्रोथ के लिए हैं, आपकी स्कैल्प की हेल्थ के लिए हैं, आपके बालों की स्ट्रैंड्स के लिए हैं। सो इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं सारे के सारे हेयर ग्रोथ के लिए अच्छे हैं और मैंने इसको as a conditioning mask use किया और ये मैंने इस पर्पज़ से यूज़ नहीं किया कि मैं इसको अपने बालों में काला करने के लिए लगाऊं। फिर भी आप देख सकते हैं हल्का सा टिंट मेरे बालों में आया है जो कि ऑरेंज शेड में है, क्योंकि मेरी मेहंदी बहुत ज़्यादा प्योर थी और really I like the texture of that mehndi जो कि मैंने अप्लाई की। इसके बाद friends like this is a conditioning mask. जो लोग कहते हैं कि मेहंदी मत लगाओ ड्राई हो जाते हैं, तो आप इस मास्क को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। कोकोनट ऑयल डाला है मैंने, दही डाला है, इसमें आप कोई भी एसेंशियल ऑयल डाल सकते हो और इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो सो that कि आप हिना से ड्राइनेस नहीं कंडीशन लें। सो आई होप आपको मेरा ये ट्रायल अच्छा लगा हो और ये पैक अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और शेयर करिएगा। Bye, take care.